बात New Zealand Study Visa की करेंगे जैसे जैसे हम देख रहे हैं कि बाकी country strict हो रही है थोड़ा थोड़ा Australia का process बहुत ही जादा difficult होता जा रहा है क्योंकि documentation की बात करें या फिर जो एक बार refusal जिस student को मिल जाती है वो reapply नहीं कर सकता तो इस सब में New Zealand उन students के लिए बहुत ही अच्छी option आज के time में देखी जा रही है तो काफी बातें आपको clear करेंगे New Zealand Study Visa को लेकर स्वागत है आप सभी का मैं हूं हर जोदकौर और New Zealand Study Visa को लेकर धेर सारी information आपके साथ share करेंगे navigators overseas से visa expert मिसीज वीना गुल मैं हमारे साथ हैं बहुत बहुत स्वागत है मैं नमश्कार नमश्कार तो मैं हम आज New Zealand Study Visa के जैसे हम बात करने जा रहे हैं तो मैं जरूर पहले तो यही बात करना चाहूंगी कि जो student Australia नहीं जा पाते हैं चाहे के refusal एक कारण बन गया हो या फिर एक साल से जादा का delay पड़ चुका है यह reason हो उनके लिए हम कैसे New Zealand को एक अच्छी option मान सकते हैं हरजोद मैं तो New Zealand को खुद भी as a student अगर मैं होंगी तो मैं सबसे अच्छी option मान होगी एक country जो आपको visa नहीं दे रहा है दूसरा country की कुछ और problem है तो यह country ने आपको बड़ा balanced visa दिया कभी बहुत ज़्यादा नहीं दिया कभी बहुत काम नहीं दिया और fees after visa जाती है आपको खली medical और PCC देना जिसके base पर फाइल लगती है country के अगर देखे extreme climate नहीं है और beautiful as it is कि आप अगर देखो तो natural beauty इतनी जादा है कि you will be surprised कि इससे beautiful country नहीं हो सकती तो ऐसी country में हर student पढ़ना चाहेगा और post study work permit भी बहुत अच्छा है इनका आप देखो कि अगर master's course के लिए बच्चा जाता है level 8, 9 के लिए 9 के लिए अगर बच्चा जाता है तो spouse को साथ लेके जा सकता है अपनी family साथ लेके जा सकता है कुछ masters इतने अच्छे design हुए है कि 1.5 year में 2 years का program आपका खली 5 साल में complete हो जाता है and post study work permit आपको 3 years का मिल रहा है तो आप देखिए कि सारे plus points है IELTS को इतना strict नहीं कि आपको 7 band चाहिए not less than 6.5 या 6.5 not less than 6 6 band में भी आपको accept कर लिया जाता है institute to institute vary करता है अब यहाँ पर यह नहीं कि एक particular course में ही आपको जो है admission मिलेगी अगर आप visa officer को satisfy कर पाते हो क्योंकि fees after visa जाननी है plus point यह है हाँ हली student को जो दिक्कत आती है वो how much fund they have to show तो इनका thumb rule है first year का जो है आपको six month old दिखाना है one year fees मान लिजी मैं एक average institute की बात करूं तो 25,000 डॉलर पर एना में यह 30,000 25,000 में भी we can offer you the institute और 20,000 डॉलर आपको दिखाना है living expenses तो 45,000 डॉलर आपको six month old दिखाना है मलए 24-25 रॉपय आपको six month old दिखाना है अगर 6 महिने का जो course आगे का है उसकी fees मान लिजी और 10,000 डॉलर एक्स्ट्रा है तो वो आप fresh भी दिखा सकते हो लेकिन आपकी income 12-15,000,000 हम advise करते हैं कि होनी चाहिए क्योंकि income थोड़ी strong देखते हैं यह ने कि आपने 2,500,000 की ITR वरी है और उसमें आप apply करने हैं इसकम थोड़ी अच्छी होने चाहिए और सबसे बड़ी बात कि सारा कुछ जब visa approval आ जाता है then you have to pay the fee, then you have to pay whatever the amount जो भी उनको भूला जाएगा तो visa से पहले आपका कुछ भी नहीं जा रहा है आप अपनी family को लेके जा सकते हो लेकिन undergrad course में family को नहीं लेके जा सकते undergrad course में आपका 3 years का भी हो सकते है और diploma courses भी होते हैं 2 years के भी हो सकते हैं तो उनके लिए IELTS requirement as usual 6 band और 5.5 student दे सकते हैं जी ठीक है तो यह देखो बहुत ही अच्छे points में आप सभी को guide के हैं तो जो students सोचते हैं हम New Zealand apply करें या ना करें है क्यों हम apply करना चाहिए इन सभी का सभी सवालों का जवाब आपको जरूर मैम ने दे दिया है मैम जरूर intakes को लेकर भी आप जरूर clarity दीजिए जो students अगर apply करना चाह रहे हैं तो कब उनको apply कर लेना चाहिए और processing time कितना रहता है और किन-किन बातों का ध्यान भी students को जरूर रखना चाहिए इंटीक जो है में इंटीक है अब बच्चों का में के बाद September है तो आप जो है में इंटीक के लिए अभी apply करेंगे आपकी जो है उसके बाद PCC होएगी और medical होगा funds आप लोन के चाहिए जो आपका सी बिल स्कोरों यह देखके लोन कर देते हैं लेकिन कोई प्रॉपर्टी के अगेंस्ट लोन न्यूजिलेंड में अभी चल रहा है बीच में ले रहे थे लेकिन अभी यह concern आ रहे है कि लोन सिक्योर्ड लोन ही चाहिए तो that means कोई प्रॉपर्टी आपके पास होनी चाहिए जिसके अगेंस्ट आप लोन ले सको बाकि स्टूडेंट का रहता है green list के course हो या नहीं हो doesn't matter green list के course है तो अच्छा है नहीं भी हो तो कुछ courses जिन में बहुत shortage है और आप जाके करते हैं और साथ ही आपको जौब मिल जाती है फिर आपको green list से कोई फरक नह लेकर और उसके accordingly आप सही options चूज करना चाहते हैं और आपको अभी भी कुछ बातें अगर clear नहीं हो रही है तो ज़रूर जो number display है इस पर call करके भी आप पूरी जानकारी ज़रूर ले सकते हैं बहुत बहुत थैंक्स मैं ये सारी जानकारी न्यूजलेंड को लेकर आपने ब जांक चीजलेंड्स shed तो बहुत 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 बढ़न है तो करके बहुत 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 दिसे जानकारी जानकारा हैं दो हैं दो